यदि आप लौकी की सब्जी बनाते हैं और उसके छिलके को फेंक देते हैं तो इस recipe को आप ध्यान से देखें। इस वीडियो को देखने के बाद आप लौकी के छिलके को कभी नहीं फेंकेंगे, क्योंकि लौकी की सब्जी से ज़्यादा टेस्टी उसके छिलके की सब्जी बनेगी। Hello friends, welcome to my YouTube channel Tadka Rasoi Me. आज हम बनाने वाले हैं lauki ke chilke ki sabji. तो चलिए देखते हैं कि lauki ke chilke ki sabji को कैसे बनाया जाता है। लौकी के छिलके की सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो लौकी लिए हैं। तो मेरे पास ये गोल वाली लौकी है, यदि आपके पास लंबी वाली हो तो उसका भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं। उसके भी छिलके से आप सेम प्रोसेस से आप सब्जी को बना सकते हैं। तो उसके लिए बस लौकी को हमें इस तरह से छील लेना है। तो इस तरह से लौकी को छील लें और उसके छिलके को हम इस तरह से पानी में डाल देंगे। तो बस हमने नॉर्मल पानी लिया है और उसमें हम लौकी के छिलके को छीलकर उसमें डालते जाएंगे। तो इसी तरह से हम दोनों लौकी को छीलकर उसके छिलके को पानी में डाल देंगे और छिलके को हम पाँच मिनट के लिए इसे पानी में छोड़ देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पाँच मिनट के लिए हमने लौकी के छिलके को उसे पानी में छोड़ दिया था। अब इसे हम अच्छे से थोड़ा हल्के हाथ से मसल के धुल के निकाल लेंगे और एक बार इसे हम पानी से और धुल लेंगे। तो एक बार मैं यहाँ पे इसे धुल लेती हूँ और दोबारा से एक बार हम इसे फिर से धुल लेंगे। तो एक बार हम फिर से दूसरे पानी में इसे धुल देते हैं। तो बस अब इसे हम निकाल लेते हैं। तो मेरे पास में ये गोल वाली लौकी थी फ्रेंड्स, तो मैंने यहाँ पे ये गोल वाली लौकी का इस्तेमाल किया है। यदि आपके पास लौकी लंबी वाली लौकी है तो उसका भी आप इस्तेमाल करके सेम प्रोसेस से आप सेम टेस्ट वाली सब्जी ही बना सकते हैं। तो बस अब इस तरह से हमने लौकी के छिलके को पानी से अलग कर लिया है। तो अब इसे हम इस तरह से कट कर लेंगे। तो इस तरह से हमें बारीक ही कट करना है। तो देखिए इस तरह से हमें पतले पतले यानी कि बारीक हमें कट कर लेने हैं। तो देखिए सावधानी से आप इस छिलके को कट कर लें। तो इस तरह से हम इसे बारीक कट करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने लौकी के छिलके को कट करना है। तो इसे हम रख लेते हैं एक प्लेट में और इसी तरह से हम बाकी लौकी के छिलके को भी कट कर लेंगे। तो बस हम इसमें लौकी को नहीं इस्तेमाल करेंगे, सिर्फ और सिर्फ लौकी के छिलके की सब्जी बनाएंगे। और यकीन मानिए फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी बनती है सब्जी। एक बार तो आप इसे ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और यदि आपने इसे एक बार बना के खा लिया तो दोबारा आप कभी भी लौकी के छिलके को नहीं फेंकेंगे, क्योंकि आप भी उसकी सब्जी को बनाएंगे और इसे इंजॉय करेंगे।
तो बस कोई भी गोल या लंबी वाली लौकी लें, उसके छिलके को निकाल लें, उसे पाँच मिनट के लिए पानी में भिगो दें, यानी कि पाँच मिनट के लिए उसे पानी में छोड़ दें और फिर उसे हल्के हाथ से मसल के एक बार पानी से धुल दें, यानी दो बार हमें लौकी के छिलके को धुल लेना है और पानी से अलग करके उसे हमें इस तरह से पतले पतले स्ट्रिप्स में कट कर लेना है, यानी कि हमें इसे बारीक ही कट करना है। तो आप भी यदि आप अपने घर में आए किसी गेस्ट को ये लौकी के छिलके की सब्ज़ी खिलाएंगे तो उन्हें तो ये बहुत ही पसंद आएंगी, वो आपकी तारीफ़ तो करेंगे ही। और लास्ट में यदि आपने उन्हें बता दिया कि आपने ये सब्जी लौकी के छिलके की बनाई है, तब तो वो आपसे रेसिपी को ज़रूर पूछेंगे कि आपने इसे कैसे बनाया है, क्योंकि फ्रेंड्स यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी ये सब्जी बनती है। तो बस बिल्कुल इसी तरह से हमें सभी छिलके को कट कर लेना है। तो मेरे पास में यहाँ पे दो लौकी है, तो मैं दो लौकी के छिलके की बता रही हूँ। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे सभी लौकी के छिलके को कट कर लिया है। अब सब्जी बनाने के लिए हमने कढ़ाई को रखा है गैस पे, इसमें हम डाल लेंगे ऑयल। तो हमने यहाँ पे सरसों का तेल डाला है, आप चाहें तो यहाँ पे रिफाइंड ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसमें हमने डाला है एक पिंच अजवाइन और साथ ही में हमने डाल लिया है हींग एक से दो पिंच, यानी बस एक चुटकी ही हमें अजवाइन डालनी है, उससे बस टेस्ट अच्छा आता है। और यहाँ पे हमने डाल लिया है एक कटी हरी मिर्च, जितना आप तीखा खाना चाहें उस अनुसार हरी मिर्च को डाल लें। साथ ही मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक लाल मिर्च साबुत। तो बस हरी मिर्च को थोड़ा सा पकने देंगे। अब इसमें डाल लेंगे हम बेसन। तो दो चम्मच हम यहाँ पे बेसन को डाल लेंगे और लो फ्लेम पे हमें बेसन को अच्छे से भूनना है ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। तो देखिए अभी तो बेसन ने पूरे तेल को एब्जॉर्ब कर लिया है, लेकिन जब ये अच्छे से भुनेगा तो ये तेल को रिलीज करेगा। तो इस तरह से एकदम लो फ्लेम पे ही दो मिनट के लिए बेसन को भून लें। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बेसन हमारा अच्छे से भुन गया है। देखिए भुनने के बाद कैसे ये थोड़ा ऑयल को रिलीज़ कर चुका है। तो अब इसमें हमने डालने हैं थोड़ा मसाले। तो इसमें हमने यहाँ पे डाला है धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, भुना हुआ जीरा का पाउडर, इसी के साथ हम डालेंगे लाल मिर्च पाउडर और इन सभी को भी हम बेसन के साथ में करेंगे मिक्स और इसे भी हम थोड़ा सा भून लेंगे, यानी एक से दो बार इसे चला के इस तरह से भून लेंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, मसाले हमारे भुन गए हैं। तो अब हमने जो लौकी के छिलके को कट करके रखा है उसे हम इसमें डाल लेंगे। तो ये हमने यहाँ पे लौकी के छिलके को डाल लिया है।
तो अब हम इसे बेसन के साथ में करेंगे मिक्स और इसे भी हम एक मिनट के लिए बेसन के साथ में ही भून लेंगे। एक साथ, एक मिनट के लिए हम यहाँ पे एक साथ इन सभी को भूनने के बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, जिससे कि लौकी के छिलके हमारे अच्छे से पक जाए। तो इस स्टेज में हमने गैस का फ्लेम मीडियम रखा है। मीडियम फ्लेम पे हम एक मिनट के लिए बेसन के साथ में लौकी के छिलके को भून लेंगे। अब इसमें हम डाल लेंगे थोड़ा सा पानी, जिससे कि हमारे जो लौकी के छिलके हैं वो पक जाए। तो बस थोड़ा सा ही पानी को हमें डाल लेना है और गैस का फ्लेम हम फ्रेंड्स फिर से लो कर देंगे। तो इस तरह से हमने यहाँ पे गैस के फ्लेम को लो पे रखा है और इसमें हमने पानी के साथ में लौकी के छिलके को अच्छे से मिला लिया है। इसमें इसमें हमने डाल लिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और नमक को भी हम मिला लेते हैं और लो फ्लेम पे ही हम इसे ढक देंगे। तो बस अब लिड लगा दें और इसे थोड़ी देर ऐसे पकने दें। बीच में लिड को हटा के अब इसे चला लें। तो बीच में लिड को हटाकर एक दो बार इसे चला लें, जिससे कि सब्जी हमारी जले ना। और फिर से इसे हम लिड लगा देंगे। बस थोड़ी देर और भुनने के बाद में हमने लिड को हटा दिया है। अब इसे हम गैस का फ्लेम मीडियम कर लेंगे फ्रेंड्स और इसे हम इसी तरह से भुनेंगे, यानी कि बिना ढके ही इसे हमें भून के पकाना है। तो चार से पाँच मिनट के लिए हम इसे इस तरह से भून के मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, चार से पाँच मिनट के बाद भूनने के बाद में ये सब्जी इस तरह से दिखेगी। और अब इसमें हम ऐड करेंगे आमचूर पाउडर, यानी कि मैंगो पाउडर, और इसे कर लेंगे हम मिक्स। और इसके साथ में सिर्फ हमें आधा से एक मिनट के लिए ही इस तरह से इसे मिक्स करके थोड़ा सा भून लेना है। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, सब्जी हमारी बनके तैयार हो गई है। गैस का फ्लेम हम ऑफ कर देंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, lauki k chilke ki sabji हमारी बनके हो गई है तैयार। तो यदि मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और इसे आप अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें, जिससे कि वो भी लौकी के छिलके को न फेंकें और इसकी सब्जी बना के इंजॉय करें। और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आप भी सब्जी को बनाइए, इंजॉय कीजिए। मिलते हैं हम एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। इस lauki ke chilke ki sabji को बनाइए, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ इंजॉय कीजिए और खूब सारी तारीफें पाइए।